जय हिंद। तो आज हम हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी द्वारा जो एग्ज़ाम्स कंडक्ट करवाए गए हैं उनमें जो इंग्लिश के क्वेश्चंस आए हैं और आगे आ सकते हैं एंड पंचायत सेक्रेटरी एग्ज़ाम में भी आपको देखने को मिल सकते हैं, तो वही क्वेश्चन हम यहाँ पे आज करेंगे अच्छे से सॉल्व, बिल्कुल बेसिक लेवल से साइनोनिम्स, एंटोनिम्स और आपको कुछ एडजेक्टिव प्रोनाउंस वगैरह से रिलेटेड जो है यहाँ पे बातें बताऊंगा, क्वेश्चंस बताऊंगा। यहाँ पे काफ़ी सारे क्वेश्चन होने वाले हैं, आपको मज़ा आएगा इस वीडियो में। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। GK TRICK ऐप को डाउनलोड कीजिए, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। देखो इंडिया जीके के नोट्स आपको मिल जाएंगे मेरे द्वारा यहाँ पे बनाए हुए, और एचपी जीके के नोट्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे मेरे द्वारा बनाए हुए, ठीक है। तो देखिए आपको करना क्या है, GK TRICK ऐप को डाउनलोड करना है, आपको नंबर या ईमेल से जो है वो वहाँ पे लॉगिन करना है। उसके बाद स्टोर सेक्शन में आपको जो है वो जाना है। स्टोर सेक्शन में जाने के बाद जो है वो इंडिया जीके और एचपी जीके के नोट्स आपको मिल जाएंगे, उस पर क्लिक कीजिएगा। लास्ट में बाय का ऑप्शन आएगा, आपको फ्री फाइल भी दी हुई है दो यहाँ पे, उसको भी देख लीजिएगा। लास्ट में बाय का ऑप्शन आएगा, बाय पे क्लिक करके आप जो है वो पे कर सकते हैं, ठीक है। तो अब देखिए जो बुक्स हैं आपको एग्जाम रिलेटेड, जो इंपॉर्टेंट एग्जाम से रिलेटेड, वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनका लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे क्लिक करके जो है वो बुक्स परचेज कर सकते हैं। एंड टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहाँ ज्वाइन कर सकते हैं। मैं यहाँ पे जो है वो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो है वो शेयर करता रहता हूँ। तो अभी चलता हूँ आगे। सबसे पहले हम देखो यहाँ पे कुछ करेक्टली स्पेल्ड वर्ड्स देखेंगे इंग्लिश के। सबसे पहले देखो साइकोलॉजी की स्पेलिंग क्या होती है, P S Y C H O L O G Y, psychology की स्पेलिंग होती है। फिर आपकी कमांडर की स्पेलिंग क्या होती है, C O double M A N D A N T, commander की जो है वो स्पेलिंग होती है। फिर आपकी कमांड की स्पेलिंग भी निकाल लीजिए इसमें से, C O double M A N D. Psych की स्पेलिंग निकाल लीजिए यहाँ से, ठीक है। साइक की spelling P S Y C H. आप लिखो लेफ्टिनेंट की spelling L I E U T E N A N T, lieutenant की जो है स्पेलिंग होती है। फिर आप देखो इलिटरेट की spelling I double L I T E R A T E जो है वो इलिटरेट की स्पेलिंग होती है। फिर आप देखिए इटिनरेरी की spelling I T I N E R A R Y जो है वो इटिनरेरी की जो है स्पेलिंग रहती है। फिर आपकी एजुकेशन की जो है वो स्पेलिंग क्या रहती है, E D U C A T I O N, education की स्पेलिंग रहती है। अगर पूछा गया एजुकेट की spelling E D U C A T E जो है वो एजुकेट की स्पेलिंग रहती है। फिर देखो सुपरिटेंडेंट की स्पेलिंग क्या रहती है, S U P E R I N T E N D E N T, superintendent की जो है स्पेलिंग रहती है। अगर पूछा गया सुपर की स्पेलिंग तो सुपर की स्पेलिंग ये रहती है। और इंटेंडेंट की स्पेलिंग पूछी गई I T E I N T E N D E N T, intendant की जो स्पेलिंग रहती है। आप देखो ऑनेस्टी की स्पेलिंग क्या आती है, H O N E S T Y, honesty की जो है स्पेलिंग रहती है। फिर आपकी रिकमेंडेशन की spelling R E C O double M E N D A T I O N, recommendation की स्पेलिंग रहती है। अगर आपको पूछा गया रिकमेंड की स्पेलिंग तो आपने रिकमेंड की स्पेलिंग देख ये लिखनी है। अब देखो गारंटी की स्पेलिंग क्या रहती है, G U A R A N T double E, G O U A R A N T double E guarantee की स्पेलिंग रहती है। Diaries, D I A R I E S, diaries की जो है स्पेलिंग रहती है। मोटिवेशन की spelling motivation, M O T A T I V A T I O N, motivation की जो है स्पेलिंग रहती है। अब अकोमोडेशन की स्पेलिंग देखो, A double C O double M O D A T I O N जो है वो इसकी स्पेलिंग रहती है। उसके बाद देखिए टुमारो की स्पेलिंग अगर पूछी जाए, T O M O double R O W, ठीक है। यस्टरडे की spelling Y E S T E R D A D D T E R D A Y, yesterday की स्पेलिंग रहती है। अब देखिए मेंटेनेंस की spelling M A I T E N A N C E, maintenance की स्पेलिंग रहती है। मेंटेन की स्पेलिंग क्या रहती है, M A I T A N, M A N M A I N T A I N, maintain की स्पेलिंग रहती है। डेफियंस की स्पेलिंग देखो, D E F I A N C E, defiance की स्पेलिंग। ये सारी स्पेलिंग सही लिखी हुई है मैंने। डेफिनेशन की स्पेलिंग देखिए, D E F I N I T I O N, definition की स्पेलिंग। अगर पूछेगा डिफेंस की spelling, D E F E N C E, defence की स्पेलिंग याद रखना है। अब देखो कमेमोरेट की spelling, C double C O double M E M O R A T E, commemorate की स्पेलिंग, ठीक है। अफेक्शनेटली की स्पेलिंग देखिए, A double F E C T I O N A T E L Y, affectionately की स्पेलिंग। फिर आपकी एनमिटी की spelling E N M I T Y, enmity की स्पेलिंग। फिर आपकी बेनिफिटेड की spelling B E N E F I double T E D, benefited की जो है स्पेलिंग रहती है। तो ये इंपॉर्टेंट स्पेलिंग आपको या जो है वो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू में देखने को मिलती है, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आगे देखिए कुछ साइनोनिम्स बताता हूँ मैं आपको। देखो सम इंपॉर्टेंट यहाँ पर साइनोनिम्स है। देखिए कुछ साइनोनिम्स यहाँ पे है। सबसे पहला है आपका यहाँ पे स्प्लिंटर। स्प्लिंटर का मतलब होता है अलग होना, तो उसका साइनोनिम क्या रहता है, सेपरेट रहता है। क्या रहता है, सेपरेट रहता है। अब देखिए हॉरिफाई, हॉरिफाई का मतलब होता है भयानक, भयानक। तो इसका जो आपका साइनोनिम रहता है वो आपका ड्रेडफुल रहता है। क्या रहता है, ड्रेडफुल। एमिनेंट, जैसे आपकी कोई भी पर्सनैलिटी होती है, फेमस पर्सनैलिटी, तो हम उसको क्या बोलते हैं, एमिनेंट पर्सनैलिटी बोलते हैं। तो फेमस भी इसका आ सकता है, लीजेंडरी भी आ सकता है इसका, ठीक है, साइनोनिम्स। अब देखिए एबनॉर्मल, जो नॉर्मल ना हो, ठीक है, हम उसको क्या बोल सकते हैं, अनयूजुअल या अननेचुरल। क्या बोल सकते हैं, अनयूजुअल या अननेचुरल। अब अबेंडन देखिए, अबेंडन यानी कि त्यागना या छोड़ना, तो उसको लीव, फोरसेक या एब्डिकेट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, लीव, फोरसेक या एब्डिकेट। फिर आपका अबसर्ड आता है, जो फुलिश टाइप का होता है, रेडिकुलस होता है, सिली होता है, उसको हम बोलते हैं एब्सर्ड, असंगत जिसको बोलते हैं या असभ्य बोल देते हैं जिसको। फिर आपका एक्युमुलेट क्या होता है? इकट्ठा करना, कलेक्ट, गैदर और पाइल, एक्युमुलेट का जो है वो मीनिंग रहता है। फिर आप देखिए एडिक्वेट, एडिक्वेट का मतलब क्या होता है? जो सफिशिएंट हो, उपयुक्त हो, प्लेंटी हो, एम्पल हो, उसको बोलते हैं एडिक्वेट, जो पर्याप्त मात्रा में हो, ये आपको याद रखना है। अब देखो एडमिरेशन, एडमिरेशन को हम बोलते हैं प्रेज, एक्लेम, अप्लॉज, ठीक है। एडमिरेशन को हम बोलते हैं प्रेज, एक्लेम, अप्लॉज, इनके साइनोनिम्स होते हैं ये। ये सारे के सारे साइनोनिम्स आप जाओ एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए। हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी के एग्जाम्स में ये सारे के सारे साइनोनिम्स, साइनोनिम्स जो है वो पूछे गए हैं। सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि साइनोनिम्स का मतलब क्या होता है, कि सेम मीनिंग वाले, सेम मीनिंग वाले पर्यायवाची शब्द जिसको बोलते हैं, ठीक है, सेम मीनिंग वाले। आगे देखिए कुछ एंटोनिम्स है जो हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी में पूछे गए हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। एंटोनिम्स का मतलब क्या होता है? अपोजिट इन मीनिंग, जो अपोजिट मीनिंग वाले, विपरीत आपके विलोम शब्द। देखो सेलेस्टियल का जो है वो एंटोनिम क्या होता है? अर्थली। सेलेस्टियल का जो है वो एंटोनिम क्या होता है? उल्टा शब्द, अपोजिट क्या होता है? अर्थली। ऑब्सक्योर का एंटोनिम क्या होता है? फेमस। इंपल्सिव का एंटोनिम क्या होता है आपका? कॉशियस। कैप्टि-, कैप्टिवेट का एंटोनिम क्या होता है? रिपेल। एंड सिक्रेटिव का जो एंटोनिम होता है वो कैंडिड होता है। हमड्रम का एंटोनिम होता है आपका सिकवीट। अफेक्शनेटरी का एंटोनिम होता है आपका एनमिटी। अडॉप्ट का जो है वो एंटोनिम होता है रिजेक्ट। एबिलिटी का एंटोनिम होता है आपका इनेबिलिटी। अराइव्ड का जो है वो एंटोनिम होता है आपका डिपार्ट। तो अराइवल का अगर पूछा गया तो आपने डिपार्चर करना है। क्या करना है? डिपार्चर। अराइवल आने वाला और डिपार्चर जाने वाला। ऑल का एंटोनिम नन। अटैक का डिफेंड, अट्रैक्ट का डिस्ट्रैक्ट, आर्टिफिशियल का नेचुरल, अब्सेंट का प्रेजेंट, बिजी का लेजी, बिगिन का एंड, ठीक है, बिगिन का एंड, ये आपको याद रखना है। तो कुछ एंटोनिम्स है ये जो उल्टे वर्ड्स हैं आपके सारे के सारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू पूछे गए हैं। मैं आपको कुछ कोशिश और कराऊंगा कि और अच्छे से जो है वो आपको ये बताऊंगा हर एक एग्जाम के, ठीक है, आप इसको देख लीजिएगा। अब यहाँ पर देखो कुछ ये क्वेश्चंस आपको आ जाते हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू में, रिपीटेड क्वेश्चंस डालते हैं एचपी यूनिवर्सिटी वाले, तो उसको भी देखिएगा आप एक बार अच्छे से। Cheetah runs fast in the field, चीता जो है वो तेज दौड़ता है। तो यहाँ पे एडवर्ब जो है आपको सिलेक्ट करनी है। एडवर्ब का मतलब क्या होता है? क्रिया विशेषण। क्रिया विशेषण जो यहाँ पे क्रिया हो रही है और उसकी जो विशेषता है उसके बारे में बताना है एडवर्ब। तो यहाँ पे देखो क्रिया क्या हो रही है, वो फास्ट दौड़ रहा है। क्या कर रहा है? वो फास्ट दौड़ रहा है, ठीक है, क्रिया विशेषण है, विशेषता है उसकी। चीता जो है वो फास्ट दौड़ता है, ठीक है, ठीक है, तो वो क्रिया विशेषण है।
ये आपको याद रखना है। अब देखो second form of go, go की सेकंड फॉर्म क्या होती है? सिंपल देखो, अब मैं अगर पार्ट्स वर्ब्स के पार्ट करूं, फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब का नाम क्या होता है? इन्फिनिटिव होता है, ठीक है। सेकंड फॉर्म ऑफ वर्ब का नाम क्या होता है आपका? पास्ट होता है। थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब आपकी जो है वो पास्ट पार्टिसिपल होती है, ये आपको याद रखना है। तो गो की सेकंड फॉर्म क्या होती है? वेंट होती है। गो की फर्स्ट फॉर्म गो, गो की सेकंड फॉर्म वेंट और गो की थर्ड फॉर्म गोन होती है। अब जैसे आपको दिया हुआ है अराइज, इसकी सेकंड फॉर्म क्या होगी? अरोज, और थर्ड फॉर्म क्या होगी? अराइजन। आपको कुछ ये भी दिया हो सकता है कि पास्ट पार्टिसिपल क्या होगा आपका बी का, तो पास्ट पार्टिसिपल आपका जो थर्ड फॉर्म आती है वो आती है आपकी बीन, ठीक है। Be was been, be was been, bear bore borne, ठीक है। Beat beat beaten, become became become, befall befell befallen, beget begot begotten, begin began begun, behold beheld beheld, bent bent bent, bat bat bat, bat batted batted, be bid bid bid, bid bade bidden, bind bound bound, bite bit bitten. ये सारे के सारे क्या हैं आपकी वो वर्ब्स हैं, ठीक है। थ्री फॉर्म्स ऑफ वर्ब्स थी। अब देखो Sita's mother told her to take the bag, इसमें से प्रोनाउन जो है आपको पता करना है। सीता का प्रोनाउन, सॉरी प्रोनाउन जो है वो इस सेंटेंस में आपको पता करना है कि क्या है। सिंपल देखिए, सीता जो है एक लड़की का नाम है, ठीक है, और उसमें से आपको Sita's mother told her to take the bag, pronoun आपको जो है यहाँ पे यानी कि सर्वनाम जो है आपको पता करना है। देखो यहाँ पे फर्स्ट पर्सन कौन सा है, थर्ड पर्सन और सेकंड पर्सन, थर्ड जो है सेकंड पर्सन। देखो फर्स्ट पर्सन में आई के साथ वी लगता है, अगर आई होगा तो वी लगेगा। सेकंड पर्सन में आपका यू के साथ यू ही लगता है, और थर्ड पर्सन में आपका ही she it के साथ क्या लगता है, दे लगता है। क्या लगता है, दे लगता है, ठीक है। अगर मी हुआ कहीं पे, मान लो यहाँ पे आपकी लड़की थी तो यहाँ पे जो है वो उसने हर लगाया है, ठीक है, तो ये थर्ड पर्सन थी लड़की, क्या थी, थर्ड पर्सन थी लगी हुई। अगर देखो मी था कहीं पे तो अस लगेगा, यू था तो यू ही लगेगा, और हिज, हर या फिर इट, हिज, हिज की जगह हिम की जगह हर इट, तो आपका देम लगता है। तो देखो थर्ड पर्सन में आपका हिम के साथ या हर के साथ जो है वो क्या लग रहा है, सीता लग रहा है। तो सीता क्या है, लड़की है, तो उसके साथ क्या लग रहा है, तो हर लग रहा है, तो आपका ये प्रोनाउन होता है, ठीक है, सर्वनाम होता है।
ठीक है। I went to Frontier Bakery for the lunch. देखो यहाँ पे प्रॉपर नाउन पता करना है कि इस सेंटेंस में प्रॉपर नाउन कौन सा है। तो प्रॉपर नाउन हमेशा याद रखना है, किसी का नाम जो है वो प्रॉपर नाउन होता है। तो फ्रंटियर बेकरी क्या है, ये बेकरी का नेम है, तो ये क्या है आपका प्रॉपर नाउन है, ये आपको याद रखना है। अगर कॉमन नाउन होगा, कॉमन नाउन में याद रखना है कि आपका क्या क्या चीज़ होगी। जैसे आपको लिखा हुआ है a man go to hell, ठीक है, तो ये आपका जो है मैन क्या है उसमें कॉमन नाउन है। जैसे बॉय है, कहीं आ जाता है बॉय शब्द, या गर्ल आ जाता है कहीं पे, ये सब क्या होते हैं वो प्रॉपर नाउन है। या कंट्री आ जाता है कहीं पे लिखा हुआ, तो ये सब क्या है प्रॉपर नाउन है। अगर कंट्री का नेम आ गया, बॉय का नेम आ गया, गर्ल का नेम आ गया, ठीक है, मैन का नेम आ गया, वुमेन का नेम आ गया, तो ये वो क्या होंगे आपके प्रॉपर नाउन होंगे। अगर कंट्री का नाम हो गया, आ गया, कंट्री का नाम आ गया तो वो भी प्रॉपर नाउन होगा, ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो फ्रंटियर बेकरी यहाँ पे नाम था किसी का, तो ये प्रॉपर नाउन है। अब देखिए Tanya is graceful dancer, adjective पूछा गया यहाँ पे कि सिलेक्ट करना है एडजेक्टिव, सिलेक्ट एडजेक्टिव, यानी कि एडजेक्टिव का मतलब, मतलब क्या है, विशेषण। विशेषण किसी की विशेषता को प्रकट करना। तो विशेषता क्या है कि वो ग्रेसफुल डांसर है। क्या है, ग्रेसफुल डांसर है, अच्छी डांसर है। अच्छी क्या है, विशेषता है उसकी, याद रखना आपको। अब देखिए our teacher teaches us very honestly, इसमें से आपको सब्जेक्ट पता करना है। तो देखो टीचर क्या है यहाँ पे, वो आपका सब्जेक्ट है। क्या है, सब्जेक्ट। हम जब सेंटेंस बनाते हैं तो सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट देखते हैं ना, तो आपको इसमें से आपको सब्जेक्ट जो है वो पता करना था, तो टीचर जो है आपका यहाँ पे सब्जेक्ट है। अब देखिए आगे, which which word, sorry bird, word, bird है ये, वर्ड इज नाउन, इनमें से कौन सा जो है वो नाउन रहता है। तो याद रखना है आपको यहाँ पे काइंड, काइंड हार्टेड, काइंडनेस और काइंडली में से काइंडनेस जो है वो नाउन रहता है, याद रखना है। अब देखो the pen is on the table, इसमें से प्रीपोजिशन पता करनी है। देखो प्रीपोजिशंस आप जैसे in, since, for, on, upon, beside, among, between, ये सब क्या है, प्रीपोजिशंस हैं। तो यहाँ पर आपका ऑन जो है वो आपका क्या है, प्रीपोजिशन लगी हुई है। क्या लगी हुई है, ऑन, कि जो पेन है वो टेबल के ऊपर रखा हुआ है। ऑन तब लगता है जब कोई चीज जो है वो टेबल के ऊपर स्थिर रखी गई हो, ऑन। अगर मान लो कि बिल्ली जो है वो टेबल के ऊपर से जंप मारती है, ठीक है, तो अपॉन लगेगा। क्या लगेगा, अपॉन लगेगा, याद रखना है आपको। She herself bought the book, इसमें से प्रोनाउन बताना है आपको। प्रोनाउन क्या है, तो सिंपल याद रखो, जैसे शी के साथ यहाँ पे हर लगा था, यहाँ पे तो शी के साथ क्या लगा हुआ है, हर सेल्फ लगा हुआ है, तो ये आपका प्रो प्रो प्रोनाउन है आपका, क्या है, प्रोनाउन है आपका, ठीक है। What is the second form of buy, देखो सेकंड फॉर्म क्या होती है, पास्ट होती है, ठीक है। तो बाय की सेकंड फॉर्म क्या होती है, बोट। क्या होती है, बोट होती है।
ठीक है, तो ये आपको जो है वो क्वेश्चंस याद रखने हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। ये आपको एचपीयू यूनिवर्सिटी में आए हुए थे, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप इसका अच्छे से। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए, इंडिया जीके के नोट्स आप परचेज कर सकते हैं। तो अभी के लिए फिलहाल इतना ही है, कल फिर मिलूंगा एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, आपका दिन शुभ हो, जय हिंद।